Hello viewers, welcome to my YouTube channel. आज की स्पेशल रेसिपी नारियल के स्वाद की मज़ेदार सी kulfi. ये kulfi खाने के बाद आप एकदम रिफ्रेशिंग फील करेंगे। तो चलिए अब रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पतीले में 500 ml जितना फुल फैट दूध लीजिए और इसे मीडियम गैस की फ्लेम के ऊपर एक उबाल आने तक अच्छे से गर्म कर लीजिए। दूध में एक उबाल आ चुका है, इसे कुक होते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब इसमें से तीन बड़ा चमचा जितना दूध है वो एक अलग बाउल में निकाल लीजिए। हमें एक स्लरी तैयार करनी है तो उसके लिए तीन चमचा जितना दूध एक अलग बाउल में निकाल लीजिए। अब इसमें एक बड़ा चम्मच जितना custard powder डालिए और अच्छे से मिक्स कर दीजिए। custard powder से अच्छा सा कलर और फ्लेवर आता है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इस स्लरी को दूध में मिक्स कर दीजिए। स्लरी बनाते वक्त मेरे से थोड़ी सी गांठें बन गई है, पर ये कोई दिक्कत की बात नहीं है। हम आगे जाके इस मिक्सचर को मिक्सी में क्रश करने वाले हैं, चर्न करने वाले हैं, तो वो गुठलियाँ है वो ख़त्म हो जाएगी। तो इसे लगातार इसी तरह से कुक कर लीजिए। अब इसमें वन थर्ड कप जितनी चीनी डाल दीजिए और इसे भी अच्छे से मिला दीजिए। चीनी का मेज़रमेंट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। तो बस इसे लगातार स्पैचुला घुमाते हुए आठ से दस मिनट तक इसी तरह से अच्छे से गर्म कर लीजिए। Kulfi के मिक्स को मैंने 10 मिनट तक अच्छे से बॉईल कर लिया और अब ये देखिए कितना थिक हमारा मिक्सचर बन चुका है। स्पैचुला से हम इसे घुमा रहे हैं तो ये एकदम स्पैचुला के ऊपर आ रहा है। तो ये परफेक्ट हमारा kulfi का मिक्स बन चुका है। तो अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इस मिक्स को रूम टेम्परेचर तक ना आ जाए तब तक ठंडा कर लेते हैं। बाद में आगे की प्रोसेस करेंगे। अब यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ का नारियल था, उसकी गिरी अलग निकाल ली और इसे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया। तो ये एक मिक्सचर जार में डाल देते हैं और मिक्सचर जार का ढक्कन बंद करके उसको एक बार अच्छे से क्रश कर लेते हैं। ताज़े नारियल की गिरी को ये देखिए मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है और दूसरी साइड kulfi का मिक्स जो मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया था वो भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। और ये देखिए एकदम हमारा थिक मिक्सचर तैयार हुआ है। अभी आपको एकदम एकदम लंपी लग रहा होगा, पर हम मिक्सचर में इसको चर्न करेंगे तो ये एकदम स्मूथ हो जाएगा। तो अब इस kulfi वाले मिक्स को नारियल के गिरी से के साथ नारियल के गिरी के साथ एक मिक्सचर जार में डाल दीजिए। अब इसका ढक्कन बंद करके एकदम अच्छे तरीके से इस मिक्सचर को चर्न कर लीजिए। अब kulfi मोल्ड में kulfi मिक्स को फिल कर दीजिए। मैं यहाँ पर kulfi बनाने के लिए एल्यूमिनियम का मोल्ड यूज़ कर रहा हूँ और मिक्सचर है वो अच्छे से चर्न हो चुका है। सभी चीज़ें आपस में अच्छे तरीके से मिल चुकी है।
और हमने जितना मेज़रमेंट लिया है उससे टोटल चार kulfi बन जाएगी। तो चारों kulfi मोल्ड में हमारे kulfi मिक्स को अच्छे तरीके से फिल कर दीजिए। यहाँ पर मैं एल्यूमिनियम का kulfi मोल्ड यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपके पास प्लास्टिक का मोल्ड है तो वो भी आप ले सकते हो। अब इसके ऊपर सिल्वर फॉइल अच्छे से लगा दीजिए ताकि ये एयर प्रूफ हो जाए। तो चारे kulfi मोल्ड के ऊपर मैंने सिल्वर फॉइल लगा दी। और अब एक चाकू की सहायता से इसके ऊपर इस तरह से मार्क कर दीजिए ताकि हम kulfi स्टिक को इसके अंदर इंसर्ट कर सके। और अब kulfi स्टिक को वो मार्क जहाँ पर हमने किया है उसके अंदर kulfi स्टिक को इंसर्ट कर दीजिए। और अब kulfi को हमें जमाने के लिए फ्रीज़र में रखना है, तो मैं यहाँ पर इसे फ्रीज़र में रख देता हूँ। और kulfi को हमें छः घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट फ्रीज़र में रख दीजिए, ये अच्छे से जम जाएगी।
ओवरनाइट kulfi को फ्रीज़र में रखने के बाद ये अच्छे तरीके से set हो चुके हैं, ये देखिए। अब kulfi को हम डिमोल्ड करते हैं तो उसके लिए एक प्याले में पानी लें और kulfi मोल्ड को उसमें इस तरह से डिप करिए, सिर्फ 10 और 20 सेकंड के लिए, और फिर इस तरह से घुमाते जाइए हल्के हाथ से और आपकी kulfi है वो आसानी से निकल जाएगी। तो मैं इसको इस तरह से घुमा रहा हूँ, तो देखिए अच्छे तरीके से हमारी kulfi है वो यहाँ पर डिमोल्ड हो गई है। देखिए कोई भी दिक्कत नहीं आई है, बहुत ही बढ़िया परफेक्ट हमारी kulfi बन गई है। चलिए मैं दूसरी kulfi भी इसी तरह से आपको डिमोल्ड करके दिखाता हूँ। सिर्फ 10 और 20 मिनट पानी में डिप करिए और आपकी kulfi निकल आएगी। तो बहुत ही आसान तरीके से और एकदम नया स्वाद वाली ये नारियल की kulfi है वो बन गई है। और आपने देखा ये बनाना एकदम आसान है। सिर्फ और सिर्फ मैंने जिस तरह से रेसिपी बताई है उसको प्रॉपर फॉलो करेंगे तो आप भी अपने घर पर बहुत ही मज़ेदार इस kulfi को बनाएंगे। और
आज की रेसिपी आपको कैसे लगी वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नई रेसिपी में। Bye bye.